आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। प्रदेश में चुनाव प्रचार अब चरम पर है। सत्तारूढ़ भाजपा के साथ साथ विपक्षी कांग्रेस ने भी अपने वरिष्ठ नेताओं को चुनाव प्रचार में उतार दिया है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज फिर प्रदेश में चुनाव प्रचार कर रहे हैं। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI प्रदेश में आज लगातार दूसरे दिन सिवनी और खंडवा जिले के छह गाँव माखन में चुनावी सभाएँ कर रहे हैं। इसी क्रम में आज सिवनी में प्रधानमंत्री श्री मोदी ने कहा कि भाजपा की प्राथमिकता गरीब और मध्यम वर्ग का जीवन आसान बनाना है, इसलिए हमारी सभी योजनाओं में इन वर्गों का ध्यान रखा जाता है। श्री मोदी ने कहा कि आदिवासी समाज सदियों से पूज्य रहा है, लेकिन भारत सरकार में पहली बार जनजातीय मंत्रालय अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने बनाया था। अब आदिवासी समुदाय को गुमराह किया जा रहा है, जबकि जनजातीय गौरव दिवस हमने शुरू किया। जबलपुर में रानी दुर्गावती स्मारक बना रहे हैं और बैगा, भारिया और सहरिया जनजातीय की सुध भी हमने ली है। वहीं केंद्रीय मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता अनुराग सिंह ठाकुर ने आज भोपाल में पत्रकार वार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि सभी राज्यों में चुनाव के पहले कांग्रेस गारंटी लेकर आती है और हर राज्य में ये गारंटी फेल हुई है। उन्होंने कहा कि हिमाचल में भी महिलाओं को पंद्रह सौ रूपये प्रतिमाह देने सहित कई गारंटी दी गई, लेकिन आज तक कुछ नहीं हुआ। श्री ठाकुर आज दमोह और हरदा में भी पार्टी का पक्ष रखेंगे। वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी कुक्षी और इंदौर में रैलियों में हिस्सा ले रही हैं। कांग्रेस की ओर से पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, वरिष्ठ नेता राहुल गांधी और प्रियंका गांधी 22 रैलियाँ करेंगे। सपा, बसपा, आम आदमी आम आदमी पार्टी सहित अन्य दल भी अपने प्रभाव वाले क्षेत्रों में प्रचार में जुटे हैं। प्रदेश में कुल 2533 उम्मीदवार मैदान में हैं। राज्य में 17 नवंबर को मतदान होगा, जबकि 3 दिसंबर को वोटों की गिनती होगी। वहीं भाजपा ने राज्य में अपने 35 बागी उम्मीदवारों को छह साल के लिए निष्कासित कर दिया है। प्रदेश में मतदाताओं को अपने वोट देने का अधिकार का इस्तेमाल करने के लिए जागरूक करने के उद्देश्य से कई गतिविधियाँ संचालित की जा रही हैं। उसी कड़ी में भोपाल के लाल परेड ग्राउंड में सुबह नौ बजे कार रैली को राज्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। सिंगरौली जिले में किए गए नवाचार ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया है। संस्था golden book of world record में सिंगरौली प्रशासन की गतिविधि दर्ज की गई है। कल सिंगरौली जिले के सभी 704 ग्राम नगर निगम क्षेत्र सिंगरौली में लोकतंत्र की दौड़ सिंगरौली रन का आयोजन किया गया, जिसमें भारी उत्साह देखा गया। जिले में 78 से अस्सी हजार लोगों के सम्मिलित होने की जानकारी मिली है।
प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी मध्य प्रदेश ने विधानसभा चुनावों में शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित करने के लिए जनता की आवाज आकाशवाणी के साथ नामक एक खास कार्यक्रम शुरू किया है। इसमें हम आम लोगों द्वारा मतदान के लिए की जा रही अपील को शामिल कर रहे हैं ताकि अन्य श्रोता भी मतदान के लिए प्रेरित हों। बस फिर देर क्या है, अपनी आवाज में मतदान क्यों करना चाहिए पर केंद्रित एक बढ़िया सा संदेश रिकॉर्ड करिए और अपने नाम और शहर के साथ हमारे व्हाट्सएप नंबर नौ चार शून्य छह पाँच दो तीन शून्य तीन पाँच पर भेज दीजिए। हमें आपके संदेशों को प्रतिदिन हमारे समाचारों के साथ प्रसारित करेंगे। हाँ, आप भी मतदान अवश्य करिए। आइए अब सुनते हैं शहडोल से सीमा यादव का ये संदेश।
सब कामों को छोड़ कर करना यह काम, एक दिवस मतदान बाकी दिन आराम। डरो नहीं झिझको नहीं रहे प्रशासन संग, अच्छा प्रत्याशी चुनो लोकतंत्र के अंग। जय हिंद जय भारत।
आईसीसी क्रिकेट विश्व कप में आज कोलकाता के ईडन गार्डन्स में भारत का मुकाबला दक्षिण अफ्रीका से हो रहा है। भारत अपने सभी सात मैच जीतकर टूर्नामेंट में शीर्ष पर है। भारत के पास चौदह अंक हैं, जबकि दक्षिण अफ्रीका बारह अंक के साथ दूसरे नंबर पर है। भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया है। भारतीय टीम में प्लेइंग इलेवन में कोई बदलाव नहीं हुआ है। वहीं दक्षिण अफ्रीका एक बदलाव के साथ उतरी है। अभी भारत ने शून्य विकेट खोकर 26 रन बना लिए हैं। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।